यदि भगवान को और भगवत धाम को जाने की इच्छा, स्ट्रांग इच्छा, प्रबल इच्छा अगर होगी हमारे हृदय में, तो अवश्य ही स्वयं भगवान हाथ पकड़ लेते हैं, आइए, बहुत दिनों से प्रयास कर रहा है, तरस रहा है, मैं भी भगवत धाम जाऊं, मैं भी भगवत धाम जाऊं, मेरा नाम जप करता है, कीर्तन करता है, नाचता है पागलों की तरह, चल। स्वयं भगवान हाथ पकड़ के ले जाते हैं, जम के दूत नहीं आते। जय गुरु नानक जी कहते हैं, हर हर नाम जपंत्या किछु न गए जमकाल। जमकाल आपको, यमकाल आपको नहीं पकड़ेगा, यमराज नहीं, ना तो यमराज ना यम के दूत नहीं आएंगे आपके पास, स्वयं भगवान के दूत आएंगे, स्वयं भगवान आएंगे। योग क्षेम वहाम्यहम, मेरे भक्तों को क्या चाहिए उसे मैं पूरा करता हूं। तो ये तपों का बतलाया, यज्ञों का बतलाया भगवान ने सत्रहवें अध्याय में बहुत इंपॉर्टेंट चीज बतलाई, तीनों गुणों की सारी रूपरेखा बतला दी। ये हमने क्या चीज अर्जित की है, कमाई की है, उसके अनुसार ही हमारा जीवन चलता है, लेकिन उसमें रद्दो बदल कर सकते हैं हम। आज जो अंगूठा छाप व्यक्ति है, क्या वो पढ़ लिख के और बीए और एमए नहीं हो सकता? हो सकता है। इंजीनियर नहीं बन सकता? बन सकता है। प्रयास तो करना पड़ता है। आज कोई मूर्ख है, वो किसी साधु के और सत्संग में संपर्क स्थापित करके और वो भी महान भक्त बन सकता है, कौन जानता। सदना कसाई क्या था? मांस काट काट के बेचता था, लेकिन उसने एक दिन फेंक दिया सारा मांस, दुकान बंद कर दी, ताला लगा दिया, चल दिया भगवान की प्राप्ति के लिए, पैदल नंगे पांव जगन्नाथपुरी की ओर चल दिया। और आज सदना कसाई को लोग जानते हैं, पूरा भक्त मंडल जानता है, भगवान के सारे भक्त जानते हैं, संसार जानता है कि सदना कसाई कौन थे, मीराबाई कौन थी, कर्माबाई कौन थी, जैनाबाई कौन थी, दयाबाई कौन थी, सहजोबाई कौन थी, संत तुकाराम कौन थे, नामदेव महाराज कौन थे, भक्त त्रिलोचन कौन थे, गुरु गोविंद सिंह जी कौन थे। ये सबको सब संसार जानता है। आदमी किसी भी स्थिति में हो, वहीं से यदि वो चलने लगे तो भगवत धाम तक जा सकता है, चाहे वो स्त्री हो या वैश्य हो या शूद्र हो या कहीं किसी भी स्थान पर हो, किसी भी भावना में हो, चोर डाकू भावना में हो, तो भी उसका कल्याण भगवान करते हैं। ये वो प्रयास तो करना पड़ेगा। इसलिए आज यदि कोई व्यक्ति रजोगुण में है तो अपने रजोगुण को धीरे धीरे दबा सकता है, सतोगुण को बढ़ा सकता है। सतोगुणी भोजन करना, सतोगुणी लेन देन करना, सत्य बोलना, सत्य व्यवहार करना, सबको खुशी देना, पेड़ों को पानी देना, उनमें फूल आएंगे, तकलीफ नहीं देना किसी को, कुत्ते बिल्लियों को भी, किसी दूसरे अन्य प्राणियों को भी तकलीफ नहीं देना, तो आपका सतोगुण प्रबल होता जाएगा। संतों के अंदर कितना प्रबल होता है सतोगुण। महान संतों के अंदर तो शुद्ध सत्व होता है, तीनों गुणों से वो परे इस शरीर में रहते हुए मुक्त आत्मा होते हैं, मुक्त हो चुके होते हैं, और शरीर एक दिन गिर जाएगा, ये तो मरण Dharma है। उसके बाद वो भगवत धाम के वासी होते हैं। वो एनलाइटेंड संत कहो या भगवत प्राप्ति जिनको हो गई है, वो शरीर में रहते हुए भी लगते हैं हमारे जैसे ही, लेकिन वो मुक्त है। आज भी हैं ऐसे संत धरती पर। तब तो ये धरती ठीक ही हुई है, तब तो ये चांद और सूर्य उदय होते हैं उन संतों के कारण। संत ना होते जगत में जल मरता संसार। एक जो इस कथा है बहुत अच्छी है। सोदोम नाम का एक शहर था, उसमें बड़े पापाचार होने लग गए थे। एक बार कथा है लेकिन शिक्षाप्रद है। भगवान ने सोचा कि सोदोम को मैं जला डालूंगा, इसमें बहुत हर तरह का पाप हो रहा है, हर आदमी पाप करने लगा। जो इस यहूदियों के अंदर एक कथा है कि इस धरती के ऊपर 36 संत सदैव रहते हैं और वो संसार का भला करते रहते हैं और उनकी वजह से संसार कायम है। तो वहां पर एक संत को सौदाम में भेज दिया। उसने बहुत प्रयास किया लोगों को जगाने का कि भाई तुम ये क्या करते हो, अरे उस प्रभु का नाम लो। उसने बहुत प्रयास किया, बहुत चिल्ला चिल्ला के और लोगों को उपदेश करता, भगवान के गीत गाता, लोगों को सुनाने का प्रयास करता, लेकिन कोई उसकी बात मानता ही नहीं था, कोई सुनता ही नहीं था, कोई उसकी तरफ देखता ही नहीं था, इग्नोर करते थे सभी।
उपेक्षा करते थे उसकी। तब जाके, लेकिन वो तो संत था, उसका तो नित्य का काम है उस भगवान को, भगवान के गीत गाना, रिझाना, जप करना, नाचना भगवान के लिए। आखिर एक दिन एक बालक ने उसको पूछा कि बाबा तुम इतना जोर जोर से गला फाड़ के चिल्लाते हो क्यों, इससे क्या होता है? तुम्हारी तो कोई बात भी तो नहीं सुनता। कितने महीनों से तुम यहाँ रोज नगर में सड़कों पे घूमते हो, जोर जोर से भजन गाते हो, कीर्तन करते हो, इससे क्या होता है? किसी के ऊपर कोई असर तो पड़ता नहीं, फिर क्यों अपना गला फाड़ते हो व्यर्थ में? बालक ने पूछा। बालक के और संतों के बीच में कुछ वार्तालाप हो जाती है कि बालक भी बड़े निर्दोष होते हैं। तो उन्होंने, संत ने बोला कि बेटा, पहले तो मैं इन लोगों को जगाने के लिए गाता था, रोज घूमता था रोडों पर, सड़कों पर कि कोई सुन ले मेरी आवाज, लेकिन किसी ने नहीं सुना। फिर मैं समझ गया कि ये लोग सुनने वाले नहीं है। अभी मैं खुद अपने लिए गाता हूं, और इसलिए गाता हूं कि कहीं इनके चक्कर में, इनके लपेटे में मैं खुद ना आ जाऊं, इसलिए मैं जोर जोर से गाता हूं कि ये मुझे भी अपने रंग में नए रंग दे। आखिर भगवान की प्रेरणा उस संत को हुई कि किसी ने आके समाचार दिया कि बाबा तुम यहाँ क्या कर रहे हो इस सौदाम शहर के अंदर, बहुत समय हो गया। वो देखो यहाँ नजदीक में ही पंद्रह सोलह माइल पर एक दूसरा गांव है, वहां पर लोगों को तुम्हारी आवश्यकता है। वो बेचारे तरसते हैं, प्यासे हैं कि कोई हमारे गांव में कोई संत आए। कभी कभी हमने सैकड़ों हजारों वर्षों से कोई संत के दर्शन नहीं किए, तुम वहां जाओ, तुम्हारा, तुम्हारी जरूरत है। तो उसने कहा अच्छा, उस भगवान का ये आदेश होगा। तो ये जा पहुंच गए वहां, और वहां जरूरत थी, वहां लोगों को जरूरत थी। उस बाबा की आवभगत किया, आरती उतारी, चरण छुए सबने, सब गांव वालों ने, और उनके सामने बैठ गए कि उस प्रभु की वार्तालाप हमें सुनाओ, हम यहाँ जन्म जन्म से तड़प रहे हैं ये दुख के सागर में। संत ना होते जगत में जलमरता संसार।
इसलिए शास्त्र, साधु और गुरु, ये तीन में से एक की शरण में आप रहते हैं तब आपका पतन नहीं होगा। तीनों की शरण मिल जाए तो आप महाभाग्यशाली हैं, लेकिन तीनों में से एक की शरण भी आप ग्रहण कर लेते हैं, या तो कोई शुद्ध शास्त्र की शरण में रहिए, या कोई साधु जो साधना कर रहा हो उस भगवान को रिझाने की, भगवत धाम को जाने की, उसके सत्संग में उनके चरणों में प्रणाम कीजिए, या फिर आपका कोई एक शुद्ध गुरु हो जो आपको भगवत धाम का, भगवान का प्रेम देता हो, बांटता हो, भगवान का मार्ग बतलाता हो। इन तीनों में से एक की भी शरण में आप रहोगे तो आपका पतन कभी नहीं होगा। तीनों में से किसी की भी शरण में नहीं है तो आपका पतन निश्चित होगा। ये वेद वाक्य हैं, शास्त्रों के वाक्य हैं। इस प्रकार से सत्रहवें अध्याय में भगवान ने तीन गुणों की महत्ता बतलाई। सतोगुण में आने से ये पूरा समाज, ये पृथ्वी सतयुग में प्रवेश कर जाती है। आज भी, आज भी अगर विश्व सत्य में हो तो पृथ्वी के ऊपर सतोगुण है। और जब सतोगुण की एक टांग भी टूट जाए, कहते हैं कि धर्म ये चारों युगों में, सतयुग में धर्म चारों टांगों पर खड़ा रहता है। जब बैल चारों टांगों पर खड़ा रहता है। शिव जी के शिवालय में जब जाते हो आप, तो शिवालय में प्रवेश करने से पहले ही आपको नंदी जी बैठे मिलते हैं, शंकर भगवान के वाहन। वो बैल का स्वरूप है, वो चार, वो धर्म का स्वरूप है। उसको हम पहले हाथ लगाते हैं कि हम धर्म के ऊपर चल रहे हैं। हे भोलेनाथ, हमारे प्रणाम स्वीकार करो, हमारा दूध स्वीकार करो, हमारा जल स्वीकार करो, हम आपको फूल लाए हैं, पत्ते लाए हैं, फल लाए हैं। नंदी जी के पहले हम हाथ लगाते हैं चरणों के। सतयुग में धर्म चारों पांवों पर खड़ा होता है, इसलिए सतयुग कहलाता है। सच्चाई, सफाई, तपस्या और दया, ये चार पांव हैं धर्म के। यह शत प्रतिशत चारों पांवों पे सतयुग खड़ा होता है, इसलिए सतयुग कहलाता है। धर्म खड़ा होता है, इसलिए वो सतयुग कहलाता है। ऐसा समय। फिर एक टांग कैसे टूटती है? 25% लेस हो जाता है धर्म, तो त्रेता युग आता है। और यदि दो टांग टूट जाए तो द्वापर युग आता है। पर, पैर, द्वापर, दो पैर, दो पैर पर धर्म खड़ा रहता है। 50% धर्म लुप्त हो जाता है समाज से।
फिर आता है कलयुग। कलयुग में एक टांग पर, प्रारंभ में एक टांग पर कलयुग स्टार्ट होता है। वन फोर्थ धर्म रहता है। शास्त्र कहते हैं कि Shri कृष्ण भगवान के इस धराधाम से जाने के समय से ही कलयुग का प्रारंभ है। यानी 5300 वर्ष कलयुग के, कलयुग को हो गए चलते हुए। कलयुग की आयु चार लाख बत्तीस हजार वर्ष आकी है। तो धर्म बिगनिंग में एक टांग पर यानी 25% धर्म बसता है इस धरती के ऊपर, समाज के अंदर। लेकिन कलयुग की आयु इतनी अधिक है कि धीरे धीरे टांग भी वीक, कमजोर पड़ जाती है, क्षत विक्षत हो जाती है और धर्म पूर्णतया कलयुग में गिर पड़ता है। कहिए कि जब जा, जब धर्म गिर पड़ता है उसी समय को कलयुग कहा जाता है। कल है युग, घर घर में कलह है, देश विदेश, एक देश दूसरे देश से टकरा रहा है, काले गोरे का कलह है, मैं मेरे का बड़ा बोलबाला हो जाता है। आदमी इतना सेल्फिश हो जाता है कि वो दूसरे अब अपने स्वार्थ के लिए लाखों आदमी मरे तो मरो, कोई परवाह नहीं है। ये कल है युग है, कलयुग कहते हैं इसको। इसलिए शास्त्रों ने, महात्माओं ने, चैतन्य महाप्रभु ने और अनेकों ने यही कहा है कि कलयुग जो तुलसीदास जी महाराज कितनी सुंदर चौपाई में गाते हैं, कलयुग केवल नाम आधारा, सिमर सिमर नर उतर ही पारा। कलयुग में हरि का नाम एकमात्र आधार है। यदि कोई को कलयुग ये संसार से जन्म मरण जरा व्याधि के चक्कर से छूट के मुक्त होके भगवत धाम को जाना हो तो हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम कलो नास्तेव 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 गतिरन्यथा। इस कलयुग में केवल हरि का नाम, केवल हरि का नाम, केवल हरि का नाम ही एकमात्र मार्ग है उस प्रभु के धाम में जाने का, उस परमानंद में प्रवेश पाने का। और कोई मार्ग नास्तेव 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 नहीं है, नहीं है, नहीं है। ये उपनिषदों के वाक्य हैं और चैतन्य महाप्रभु जी ने अपने जीवन भर इनका उपदेश किया। हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम एव केवलम कलो नास्तेव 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 गतिर अन्यथा।
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama Ram Ram Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama Ram Ram Hare Hare. भगवान के पवित्र नामों का कीर्तन कीजिए, जप कीजिए, आप पवित्र हो जाएंगे। आपको उस वस्तु की प्राप्ति हो जाएगी जिसके लिए बड़े बड़े संत तरसते हैं। आनंद, परमानंद, भगवत प्राप्ति। इस प्रकार से आज का जो सत्संग का प्रसंग है वो अठारहवें अध्याय है, श्रीमद् भागवत गीता का अठारहवां अध्याय, उसमें प्रवेश करने और सत्संग करने आज हम जा रहे हैं। श्रीमद् भागवत गीता आपको सतपथ के दर्शन करा देती है और जो श्रीमद् भागवत गीता को हृदयांगम करके जीवन को जीता है उसको भगवत प्राप्ति करा देती है। इतना पावरफुल यदि ये शास्त्र नहीं हो तो कोई, भगवान श्री कृष्ण की वाणी है, गीता शास्त्रमिदं पुण्यम यो पठेत प्रियतः पुमान विष्णो पदम एवाप्नोति भय शोक आदि वर्जिता। विष्णु पद यानी वैकुंठ, वैकुंठ को प्राप्त कर लेता है आदमी और जीते जी इस संसार में भय और चिंताएं व्याप्त नहीं होती गीता की शरण में रहने से, गीता का अध्ययन करने से। गीता अध्ययनशीलस्य प्राणायाम परस्य च। प्राणायाम क्या? प्राणायाम के परायण रहने वाला, यानी सांस सांस में गीता आपके हृदय में बसी हो, प्राणायाम। गीता अध्ययनशीलस्य, गीता का अध्ययन करने वाला प्राणों से, हृदय से, प्रेम के साथ, भक्ति के साथ, श्रद्धा के साथ। यही नहीं कि हम चलो हम डॉक्टर हैं, हम पढ़ लेते हैं क्या लिखा है, ओ ओ ओ हाँ हाँ जानते हैं हम गीता में, अरे ठीक है वो गी नहीं, ये ये शास्त्र नित्य नूतन है। ये नहीं कि वो पांच हजार वर्ष पहले का समय था, कृष्ण जी ने अर्जुन को उपदेश किया, हमें क्या लेना देना, नहीं। अर्जुन के माध्यम से युग युगों के लिए भगवान ने तो कहा कि सृष्टि के प्रारंभ में ये भागवत गीता का ज्ञान मैंने सूर्य लोक के राजा विविश्वानु को दिया था। अभी वैज्ञानिकों को तो ये बात समझ में आती नहीं कि सूर्य लोक में भी राजा होता है। सूर्य लोक तो एक जलता हुआ आग का गोला है, इससे आगे उनकी मति नहीं जाती। इतना तो जानने लगे हैं वैज्ञानिक कि सूर्य की जो आगे जो अग्नि की लपटें उठती हैं उनमें बहुत अधिक तापमान है, लेकिन जितना भीतर जाओ उतना तापमान कम होता जाता है। नहीं, सूर्य लोक के ऊपर हम जैसे पृथ्वी पर रहते हैं ऐसे लोग रहते हैं, ये शास्त्र कहते हैं और शास्त्र प्रमाण है। तो राजा विविश्वानु थे कभी, वैवस्वत मनु, उसके बाद उनके बाद वैवस्वत मनु, आज की ता फिर इक्ष्वाकु महाराज वैवस्वत मनु के पुत्र। तो इन इन बातों को समझने के लिए हमें भागवत गीता पढ़नी चाहिए। इमं विवस्वते योगम प्रोक्तवान हम अव्ययम विविस्वान मनवी प्राह मनुरिक्ष्वा कवे ब्रवीत एवं परंपरा प्राप्तम इमं राजऋषियो विदुः स काले नेह महताः योगो नष्ट है परंतप स एवायं मया ते अद्य योगः प्रोक्तः पुरातनः भक्तो असि मे सखा चेति रहस्यम हे तद उत्तमम। हे अर्जुन, ते तू मेरा भक्त है और मेरा मित्र भी, इसलिए वही पुरातन ज्ञान तुझे मैं देने जा रहा हूं, ध्यान से सुन। ठीक है।